आज हम जो आपको बताने जा रहे हैं उसका संबन आजादी से है आजादी में पटना की भूमिका क्या थी उससे है आजादी उन दिवानों से है जो घंडा फाराने के लिए अपने खुरवानी दिती है उन साथ सहीरों से है जिनका नाम हम आपको बताएंगे और बताएंगे कि कैसे उन्होंने पलिदान दिया था शहीद हुए थे वो देश क की खाती चिरंगे की खाती ऐसे अंग्रेजों ने बड़वरता फुर्वक और उन्हें गोलियों का निशाना बनाये था इस कहानी में आपको जो घटना है इसमें अंग्रेजों की बड़वरता दिखेगी उनकी टूरता दिखेगी कि बड़वरता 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 दिखेगी सच्चिवाले भवन पर राश्ट्रेट वज़ा फ़राने के ख्रम में ऐसा हुआ था अंग्रेजों ने अपनी परबरता अपनी प्रोड़ता का परिछय दिया था और इन साथ मासूम जिंदगियों से खिल इनकी जीमा निला को मात करती है तावरतोर गोलिय की तत्रहाट इसी जगह पर इसी जमीन पर हुआ था इस साथ सही थे जवान थे यंग थे इसकूलों में पढ़ने वाले नौमी कप्छा के छात्र थे दस्मी कप्छा के छात्र थे तर तीन एज में प्रवेश्ची थे और उन्हें अंग्रेजों ने अपने दोले पा निशाना बने बात इकाराः अगस 1242 की है जब भारत छोड़ों अंदोलन के तौरान परसित गांथे वादी डॉक्तर अनुगरह नारायन सिंग को पटना में राष्टेर वज्चे पराय जाने एक प्रम में ग्राफटार किया गया था उसी का एक मजबूत तिक्रिया था इन साथ युवाओं का लेकिन अपने देश की खातिर अपने तिरंगे की शान खातिर आन की खातिर पान की खातिरों ने भलिदान दिया था अंग्रेजो ने निर्देटा का परचय दिया था बरवरता का परचय दिया था आज उन्हें याद करने का दिन है हम उनका नाम भी आपको बताते हैं कि वो कौन-कौन थे उनमें एक थे उमाकांत परचात सिनहा जिन्हें रमन जी भी लोग कहा करते थे जो राम मोहन राय सिमिरी पक्षा नौ के छात्र थे और नरेंदर पूर्थ सारण के रहने वाले थे और शाहिदत नगर जो परतमान धनरुवा है पटना जीला में पड़ता है वहां के रहने वाले थे पटना कॉलेज इस्कोल पक्षा 10 के छात्र थे फरहर बहाभागल के रहने वाले थे जगटपती कुमार भिहार नेशनल कॉलेज दुटे बर्श घर्टी और रंगाबाद के रहने वाले थे और भिटे वर्श के छात्र थे पट भिहार नेशनल कॉलेज में थे देवित पता चौधरी मिलर हाई इगलिजिंस स्कोल कक्षा 9 के छात्र सिरहट जमालपूर ग्रहन और राम गोवीं सिंग उनुन उच्छ अंग्रजी स्कूल मैट्रिक वर्ग नौ मी के छातर थे और नया गाउं सारण करहने वाले थे सहीद हुए इन साथ में दो पठना जिला के और दो सारण के भागलपुर के गया के और अंगाबाद के रहने वाले थे इनकी सहाथत को शर्षत नमन हम पठना में रहते हैं बिहार में रहते हैं और पठना में रहने के बाद गर्व महसुस करते हैं कि हमारे अथीत में इन लोगों नो जब वलिरान दिया हमारे देश की आजादी एक खाती अपने जरंगे एक खाती वो हमें गर्व महसुस कराता है गौर्वानुद करता है आज उन्हें नमन करने का दिन है उन्हें याद करने का दिन है उनके पती सची सरधांजली देने का दिन है भारत के इन वीर सपुतों को सच सच नमन फिर मिलेंगे किसी और ने अपड़ेट के साथ सब तक कि निरसेन का प्यार भरा नौसकार जै भारत जै भीवारत